तो हम लोग पढ़ रहे हैं बच्चा डिटर्मिनेंट और आज है लेक्चर नंबर टू। क्या पढ़ेंगे लेक्चर नंबर टू में? तो सिर्फ और सिर्फ प्रॉपर्टीज, और ये सिर्फ और सिर्फ नहीं है, प्रॉपर्टीज तो आज ऑफिशियली खत्म हो जाएगा, इसका प्रैक्टिस दो तीन क्लास तक चलेगा। तो इसको स्टार्ट करने से पहले हम ये देख लेते हैं पिछले क्लास में हमने पढ़ा क्या था। क्या पढ़ा था बच्चा? डिटर्मिनेंट। याद आ रहा है क्या होता है इसका इंट्रोडक्शन? डिटर्मिनेंट किसके लिए डिफाइन होगा? अरे बोलो, है ना, डिटर्मिनेंट डिफाइन होता है only for, only for square matrix. समझ आ रहा है क्या? और स्क्वायर मैट्रिक्स का मतलब क्या बालक? स्क्वायर मैट्रिक्स का <clears throat> मतलब क्या होगा? टू बाई टू या फिर थ्री बाई थ्री। बोलो हाँ या ना? क्या टू बाई थ्री या फिर थ्री बाई टू के लिए डिटर्मिनेंट डिफाइन होगा क्या? नहीं सर, बिल्कुल नहीं। और फिर हमने क्या देखा था कि जो मैट्रिक्स था, जो मैट्रिक्स होता है ये सिर्फ और सिर्फ अरेंजमेंट है। क्या है? अरेंजमेंट, है ना, और कुछ नहीं है। चाहे नंबर्स हो, चाहे <clears throat> क्या हो रहा है हो, है ना, अल्फाबेट्स हो, कुछ भी हो सकता है, वो अरेंजमेंट है। बट डिटर्मिनेंट क्या है? डिटर्मिनेंट क्या है बच्चा? डिटर्मिनेंट क्या है बोलो? एक वैल्यू है। क्या है? वैल्यू है, है ना। ये नंबर हो सकता है, नंबर हो सकता है, बोलो बच्चा क्या हो सकता है? एक्सप्रेशन हो सकता है, अल्फाबेट्स के फॉर्म में, फंक्शन के फॉर्म में, नंबर में रियल हो सकता है, इमेजिनरी हो सकता है, बट एक फिक्स वैल्यू है। किसके करस्पॉन्डिंग? स्क्वायर मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग। किसके करस्पॉन्डिंग बच्चा? स्क्वायर मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग। समझ गए क्या? डिटर्मिनेंट जो है सिर्फ और सिर्फ स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए ही डिफाइन होगा। और टू बाई टू ऑर्डर के डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकालना तो बेहद आसान, बेहद आसान काम है। बोलो बच्चा, टफ क्या था? थ्री बाई थ्री। और थ्री बाई थ्री में अगर खतरनाक से खतरनाक है ना, नंबर है तब तक तो एक्सपेंशन से निकाल लोगे, लेकिन अल्फाबेट्स आ जाए, कुछ फंक्शंस दे दे, और कमबख्त पेपर वाला बोल देता है ना कि प्रॉपर्टीज के हेल्प से प्रूफ करो बिना एक्सपेंशन के। डिटर्मिनेंट दिया और एक्सपेंशन करने के लिए भी नहीं बोल रहे, समझ आ गया? तो फिर हमें प्रॉपर्टीज पढ़नी होंगी और उन प्रॉपर्टीज को अप्लाई करना होगा, तो कैलकुलेशन भी बचाता है और वो बोर्ड वाले क्वेश्चंस भी कराता है। समझ आ गया? सबसे पहले तो थ्री बाई थ्री ऑर्डर का डिटर्मिनेंट याद है ना, हम एक्सपेंशन कैसे कर रहे थे? बताइए कैसे कर रहे थे? कैसे? आर वन के अलोंग अगर हम एक्सपेंशन कर रहे हैं तो साइन क्या होता था? प्लस माइनस प्लस। बोलो बच्चा क्या था? ए वन वन और ये डिलीट हुआ। बोलो बच्चा अगला वाला, अगला वाला ए वन टू, ये जिस रो और कॉलम में वो डिलीट होगा। फिर बोलो ए वन थ्री जिस रो और कॉलम में है वो डिलीट होगा, नहीं क्या? बोलिए तो क्या आया था डिलीट करने से? A two two A two three, आगे ए थ्री टू और ए थ्री थ्री, हाँ या ना? इधर इधर बोलो, इधर बोलो, ये इसमें डिलीट होगा, क्या होगा? A two one A two three A three one A three three. अच्छा ये डिलीट होगा, क्या होगा? A two one A two two. बोलो बालक ए थ्री वन और ए थ्री टू, और इसके बाद में इसका वैल्यू निकाल लीजिए, नहीं निकाल सकते क्या? ए वन वन और A two two A three three minus A. सबसे पहले डायगोनल एलिमेंट को मल्टीप्लाई किया जाता है, ध्यान दीजिएगा, उसके बाद नॉन डायगोनल को।
मल्टीप्लाई करके उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दो। वैसे ही माइनस ए वन टू और यहाँ से आएगा, प्लस ए वन थ्री और यहाँ से आएगा। ऐसे एक्सपेंशन कर रहे थे, हाँ या ना? लेकिन ये एक्सपेंशन तभी तक काम करेगा जब तक कि नंबर्स हो, है ना। एक्सपेंशन करके कुछ एक्सप्रेशन दे दिया, बहुत भयंकर कैलकुलेशन लगेगा और उस कैलकुलेशन से बचना चाहते हैं, या कैलकुलेशन नहीं भी लगेगा तो उन क्वेश्चंस को करना चाहते हैं जिसमें एक्सपेंशन अलाउ ही नहीं होगा। वो बोल देगा बाकायदा, साफ साफ बोलेगा कि आप एक्सपेंशन नहीं कर सकते हो, प्रॉपर्टीज को यूज करो। समझ आ गया? और सबसे बढ़िया सवाल जो, जैसे मैट्राइसेस में याद करो, सबसे अच्छे सवाल किसके बन रहे थे? इनवर्स के बन रहे थे, हाँ या ना? वैसे ही डिटर्मिनेंट में सबसे अच्छा जो सवाल बनता है, सबसे टफ सवाल जो बनता है, वो एक्सपेंशन प्रॉपर्टीज पर बनता है। तो चलिए उसी को देखते हैं। तो आइए एक एक करके प्रॉपर्टीज देखते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स। पहला प्रॉपर्टी बहुत आसान सिंपल प्रॉपर्टी है, पढ़ो क्या कह रहा है। इस प्रॉपर्टी का नाम, हमने नाम सबको दिया बाकायदा ताकि हम प्रॉपर्टी वन टू से पता नहीं चलेगा, हम इसको रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी बोला करेंगे। क्या है रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी, बोलो क्या है? The value of the determinant remains unchanged if its row और कॉलम आर इंटरचेंज। ये तो ऑब्वियस बात है ना, जब हम आर वन के लॉन्ग एक्सपेंशन करते हैं, हाँ या ना, और सी वन के लॉन्ग एक्सपेंशन करते हैं तो वैल्यू सेम आता है। बोलो तो आर वन को जब हम सी वन बना देंगे तो कोई फर्क पड़ेगा क्या? तो ये कह रहा है कि अगर इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू डेल्टा है, हेलो हेलो ध्यान से देखो, रो वन में ए वाला है, रो टू में बी और रो थ्री में सी, इस, इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू डेल्टा है और हमने क्या किया, ध्यान से देखो हमने क्या किया है बच्चा, बोलो क्या किया है हमने, हमने यहाँ से यहाँ क्या किया, इंटरचेंज कर दिया, ट्रांसपोज ले लिया। बोलो हाँ या ना, रो वन को कॉलम, बोल नहीं रहे हैं आप, रो वन को कॉलम वन, रो टू को कॉलम टू, बना है कि नहीं बना है? तो ये कह रहा है कि इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू भी डेल्टा ही होगा। अगर इसका वैल्यू टेन आ रहा है तो ट्रांसपोज करने से, है ना, किसी स्क्वायर मैट्रिक्स का ट्रांसपोज करने से जो डिटर्मिनेंट का वैल्यू आएगा वो उस स्क्वायर मैट्रिक्स के डिटर्मिनेंट के वैल्यू के बराबर ही होगा। समझ रहे हैं क्या? बोलो बच्चा, मैं, है ना, one two three four five six, है ना, eight nine ten seven eight nine seven eight nine, इसका, इसका, इसका वैल्यू निकालो और फिर इसका निकालो one two three four five six seven eight, इससे कोई फर्क पड़ेगा क्या? ऑब्वियस बात है कि नहीं है? अरे बोलो, आप आर वन के लोग एक्सपेंशन करने जाओगे तो ये डिलीट करोगे ना, ये, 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 ये डिलीट होगा, तो this into this minus this into this. आप आर वन के बजाय सी वन के लॉन्ग चले जाओ, जब इसके लॉन्ग जाओगे तो क्या डिलीट होगा बोलो? ये डिलीट, ये डिलीट, तो वही हो रहा है कि नहीं हो रहा है जो मल्टीप्लाई हो रहा था? नहीं बोल रहे हैं आप, अरे हाँ या ना, सेम चीज आएगा। आर वन में भी प्लस माइनस प्लस होता था, कॉलम में भी क्या होगा, प्लस माइनस प्लस होता है। तो ट्रांसपोज करने से, रो को कॉलम में इंटरचेंज करने से डिटर्मिनेंट के वैल्यू पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर एकदम? बोलो बच्चा, सच में पहला प्रॉपर्टी एकदम बेहद आसान है, इसको याद रखने की आवश्यकता है क्या? अरे बोलिए, बोला करो भाई, एकदम शांत हो गए हो तुम लोग। आइए अगला, अगला प्रॉपर्टी क्या है? स्विचिंग प्रॉपर्टी, बहुत इंपॉर्टेंट। अगेन पहला वाला एकदम आसान था, वो ज्यादा यूज भी नहीं होगा, लेकिन सेकंड बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है पढ़िए। If any two row और column, if any two row और column interchanged The value of the determinant changes its sign. ये क्या बोल दिया सर? जैसे देखिए, यहां देखिए, ये क्या है? एक डिटर्मिनेंट डेल्टा है। ये क्या है? डेल्टा है। A one, A two, A three, B one, B two, B three, C one, C two, C three. दिख रहा है क्या? हमने क्या किया? अच्छा, यहां से यहां तक पहुंचने के लिए हमने क्या किया बताओ? यहां से यहां तक पहुंचने के लिए हमने क्या किया? क्या किया? आर वन को are to के साथ इंटरचेंज किया। बोलो बच्चा, आर वन are to आपस में क्या हुए? इंटरचेंज हुए। प्रॉपर्टी, ये इस प्रॉपर्टी का नाम ही है क्या? स्विचिंग प्रॉपर्टी। स्विच किया आर वन को are to में। तो बोल रहा है कि इसका वैल्यू जो भी आ रहा था डेल्टा है, इसका वैल्यू क्या है? टेन है, तो इसका वैल्यू कितना आएगा? माइनस टेन, मतलब कितना आएगा? माइनस डेल्टा। क्लियर हो रहा है क्या? याद रहेगा? बात मानोगे? ये चीज सबका प्रूफ भी है, लंबा चौड़ा प्रूफ है, एनसीईआरटी में दिया भी है, देख सकते हैं, किसी काम का नहीं है, प्रूफ तो पूछेगा नहीं, प्रॉपर्टी यूज होगा डायरेक्ट। समझ रहे हैं क्या? अगर आप एक इंटरचेंज करते हो तो क्या हो जाएगा? माइनस लग जाएगा। क्या लग जाएगा? माइनस। अगर इसका वैल्यू बच्चा, इसका वैल्यू टेन आ रहा था तो इसका वैल्यू कितना आएगा? माइनस टेन आएगा। अगर ये वाला डेल्टा है, अगर ये वाला डिटर्मिनेंट डेल्टा है तो इस डिटर्मिनेंट है ना, डेल्टा वन का वैल्यू किसके बराबर हो जाएगा? माइनस डेल्टा के बराबर हो जाएगा। क्या ये बातें समझ आ रही हैं? बोलो। अच्छा, अब हम एक और काम करते हैं, फिर से इस बार are to और आर थ्री को इंटरचेंज करते हैं। किसको इंटरचेंज किया जाए? Are to और आर थ्री को। क्या होगा बच्चा? डेल्टा टू जो आया है यहां से एक और स्विच करने से आया है, बताओ क्या होगा? बताओ क्या होगा? ये R one R, R one के साथ कुछ हुआ है क्या? नहीं sir, B one, B two और बी थ्री यहां इंटरचेंज हुआ है ना, क्या हो जाएगा? सी वन, सी टू और सी थ्री। ये क्या हो जाएगा? ए वन, ए टू और ए थ्री। इसका वैल्यू क्या आएगा? इसके वैल्यू में डेल्टा वन का जो भी वैल्यू आ रहा था उसमें माइनस लग जाएगा। तो डेल्टा वन का वैल्यू कितना था? माइनस, उसमें क्या लगेगा? एक और माइनस लगेगा। समझ रहे हैं क्या? तो क्या हो जाएगा? Plus delta. इसका मतलब सर अगर हम दो बार स्विच कर देंगे, दो बार स्विच कर देंगे तो फिर से वैल्यू क्या हो जाता है? रिटेन हो जाता है। समझ रहे हैं क्या? अरे बोलो, दो बार स्विच कर देंगे। और मजेदार बात क्या है कि स्विचिंग पहले रो में करके बाद में कॉलम में करो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वहां पर हमने आपको एलिमेंट्री ऑपरेशन मैट्राइसेस में बताया था कि आप एक बार रो अप्लाई कर रहे हो तो रो ही करो, डिटर्मिनेंट में कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये वाला प्रॉपर्टी है ना हमारे पास। अरे बोलो, एक स्टेप में आप रो में अप्लाई किया, फिर आपने उसको क्या कर दिया, है ना, ट्रांसपोज, उसका ट्रांसपोज ले लिया, तब कॉलम में भी कर सकते हैं। तो डिटर्मिनेंट में कोई भी प्रॉपर्टी कहीं भी अप्लाई कर सकते हो, रो में पहले कर लो, बाद में कॉलम में करो, फिर बाद में रो में करो। समझ आ रहा है क्या? ये कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। समझ आ रहा है? अरे हाँ या ना, हमने यहां आर वन are to किया था, फिर यहां पर सी वन सी टू कर सकते थे, बट आप एक स्विच किए हो तो माइनस लगा है, एक और स्विच किए तो एक और माइनस लगेगा, तो फिर से वो क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। समझ रहे हैं? बोलो, आ, दो रो को या दो कॉलम को आपस में इंटरचेंज करने से डिटर्मिनेंट का मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होता है, सिर्फ क्या चेंज होता है? साइन। सही है? बोल नहीं रहे हैं आप लोग। अरे बोलो बच्चा, बहुत बढ़िया बालक। पहला जैसे ये देखिए, ये देखिए क्या है। अब मान लीजिए, मान लीजिए कि मैं एक इंटरचेंज कर रहा हूं, है ना, ये डेल्टा वन है, डेल्टा वन है। क्या करने से आया डेल्टा वन? तो सी वन को सी टू से इंटरचेंज किए, तो बोलो बच्चा कितना है, क्या आएगा, क्या आएगा, बोलो ना, कितना होगा? सी वन को सी टू से इंटरचेंज करेंगे तो कितना आएगा बच्चा, पहले ये बताओ क्या आएगा? ए टू बी टू और C two, A one B one और सी वन। बोलो यहां पर ए थ्री बी थ्री और सी थ्री होगा कि नहीं होगा? अरे बोलो। अब ये अगर वैल्यू टेन है तो ये कितना होगा? माइनस टेन। अच्छा इसमें एक और माइनस लगा देंगे तो क्या ये अभी प्लस टेन हो जाएगा क्या? मतलब अब ये डेल्टा के बराबर होगा। नहीं आया, नहीं आया सर, दोबारा दोबारा समझिए, दोबारा से समझिए। मैं क्या कर रहा हूं कि एक वैल्यू निकालने जा रहा हूं, है ना। क्या करने जा रहे हैं हम? एक स्विच कर रहे हैं। क्या स्विच कर रहे हैं सर? कि C1 और C2 को आपस में इंटरचेंज करेंगे। C1 और C2 को आपस में इंटरचेंज करेंगे, क्या हो जाएगा? बोलो A2, बोलो, ओहो, A2 C1 को और C2 को आपस में इंटरचेंज कर रहे हैं, A2 B2 और C2। बोलो A1 B1 और C1, A3 B3 और C3। अब ये बाद delta one, delta two, delta dash ये सब लिखना अच्छा नहीं लग रहा है। हम चाहते हैं या इसके, इसके साथ इक्वेट करके लिखें। ये वैल्यू अगर टेन है तो ये वैल्यू कितना है? इसका मतलब एक और माइनस लगाएंगे तो क्या ये डेल्टा का ही बराबर रहेगा क्या? अरे बोलो। तो जब हम आगे स्टेप्स में ये काम कर रहे होंगे तो आपने एक स्विच किया, यहां से यहां तक जाने के लिए आपने C1 और C2 को क्या किया है? इंटरचेंज किया है, तो एक माइनस लगा दो। समझ रहे हो क्या? अरे बोलो हाँ या ना। अच्छा मान लो अगली बार, अगली बार आपने क्या किया, एक बार और किए हो, C2 और C3 को आपस में इंटरचेंज किए हो, तो क्या हो जाएगा? बोलो बच्चा क्या हो जाएगा? A2 B2 और C2, C2 और C3 को किए हो ना, क्या होगा? A3 B3 और C3। बोलो बच्चा A1 B1 और C1। कोई दिक्कत वाली बात? क्या ये, ये भी डेल्टा के बराबर होगा क्या? क्योंकि एक और माइनस लगेगा कि नहीं लगेगा? यहां से यहां गए एक माइनस लगा, अरे बोलो यहां से एक, एक और माइनस लगा तो क्या हो जाएगा? ये प्लस हो जाएगा। ये बात समझ आ रहा है कि नहीं? हम ऐसे थोड़ी लिखेंगे, हमें वैल्यू थोड़ी पूछेगा, हमें स्टेप्स में अप्लाई कर रहे होंगे। तो इस स्टेप से आपने एक ये वाला प्रॉपर्टी अप्लाई किया है, आपने कोई ट्रांसफॉर्मेशन किया है, तो आपको एक माइनस बाहर लगाना पड़ेगा। फिर अगले स्टेप में एक बार और अप्लाई किए हो तो एक बार और माइनस लगाना होगा, तो क्या हो जाएगा? प्लस। तो हम क्या कह सकते हैं, ये बात कह सकते हैं क्या? बोलो तो क्या लिखा हुआ? If we make such changes of rows और column in a determinant delta, then the value of new determinant किसके बराबर हो जाएगा? Minus one to the power n into delta, where n is the, n is the number of transformation या ऑपरेशन। कि आपने कितना ऑपरेशन किया, एक किया तो माइनस वन के पावर वन होगा, दो किया तो क्या हो जाएगा? माइनस वन के पावर टू, तो वो डेल्टा के ही बराबर हो जाएगा। देख रहे हैं कि नहीं देख रहे हैं? तीन किया तो फिर से माइनस डेल्टा का अल्टरनेट प्लस माइनस होता चला जाएगा। सही है? पहला प्रॉपर्टी क्या है? एकदम प्रॉपर्टी दिमाग में चलना चाहिए। पहला प्रॉपर्टी आसान है कि नहीं है? बोल ही नहीं रहे हो तुम लोग यार, आसान है।
बहुत आसान है सर। और ये प्रॉपर्टी हमें अलाउ करता है कि आने वाले आगे सारे के सारे प्रॉपर्टीज हम कितने भी रो और कितने भी, है ना, एक स्टेप में रो और दूसरे स्टेप में कॉलम में अप्लाई कर सकते हैं। बोलो बच्चा, समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? दूसरा प्रॉपर्टी क्या कह रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट, स्विचिंग प्रॉपर्टी। क्या कहता है, क्या कहता है, एक रो, दो रो या फिर दो कॉलम को आपस में इंटरचेंज करोगे तो क्या होता है, डिटर्मिनेंट के वैल्यू का सिर्फ साइन चेंज होता है, मैग्नीट्यूड चेंज नहीं होगा। बोलो, अरे बोल ही नहीं रहे हो यार तुम लोग, बहुत बढ़िया। आगे आगे बच्चा, अगला प्रॉपर्टी, ये बड़ा है ना, ये बहुत आसान है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत आसान, सबसे इजी प्रॉपर्टी है, है ना, यूज होने वाले में से सबसे ज्यादा आसान प्रॉपर्टी है। क्या कह रहा है, क्या कह रहा है बोलिए, क्या है, इफ एनी टू रो और कॉलम और equal then the value of determinant is zero. बड़ा आसान काम है। ये कह रहा है कि अगर कोई दो रो या दो कॉलम आपस में इक्वल हो जाए, जैसे देखो ये इसका, इसका कितना आएगा, ये आर वन आर कौन कौन इक्वल है, आर वन और आर टू इक्वल है क्या, इसका वैल्यू कितना आएगा बोल रहा है जीरो, इसका वैल्यू जीरो आएगा। कैसे सर देखते हैं। आप एक काम करो, यहां से, यहां से एक स्विच करो, कौन सा स्विच किया जाए, आर वन और आर टू को इंटरचेंज करो, आर वन और आर टू को इंटरचेंज करो, तो क्या बनेगा बच्चा, क्या बनेगा, A B C, R two पर चला गया और आर वन नीचे, ए बी सी, बोलो बच्चा पी क्यू आर, तो क्या एक माइनस लगेगा, क्या, क्या एक माइनस लगेगा, बोल नहीं रहे हैं आप। अच्छा क्या ये डेल्टा ही है, क्या, क्या ये डेल्टा ही है, तो ध्यान से देखो क्या हो जाएगा, delta is equal to minus delta, two delta किसके बराबर, जीरो, इसका मतलब डेल्टा क्या हो जाएगा, जीरो, डेल्टा का वैल्यू क्या होगा, जीरो। जब भी किसी डिटर्मिनेंट के दो रो या फिर दो कॉलम आपस में इक्वल होने लग जाए तो उसका वैल्यू क्या आएगा, उसका वैल्यू क्या आएगा, जीरो। टफ है, बोलो आसान है, सबसे आसान प्रॉपर्टी है, याद रहेगा ये। तीन प्रॉपर्टी, तीन प्रॉपर्टी, पहला प्रॉपर्टी ट्रांसफॉर्मेशन वाला, दूसरा प्रॉपर्टी, पहला प्रॉपर्टी रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी, दूसरा स्विचिंग प्रॉपर्टी, तीसरा रिपीटेशन प्रॉपर्टी। कि अगर कोई दो रो या कॉलम आपस में रिपीट होने लग गया है ना, दो रो या दो कॉलम रिपीट हो गया तो उस डिटर्मिनेंट का वैल्यू क्या आएगा, जीरो। सही है। अगला प्रॉपर्टी है, थोड़ा ध्यान चाहूंगा मैं, ये प्रॉपर्टी हमें डिटर्मिनेंट और मैट्राइसेस के बीच में डिफरेंस बताता है, स्केलर मल्टीपल प्रॉपर्टी बोलते हैं इसको। ये क्या कह रहा है, पढ़ो एक बार statement. If each element of a row और column is multiplied by a constant k, अगर किसी कांस्टेंट के से हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं, then the value of determinant gets multiplied by k। अंग्रेजी समझ आया क्या? नहीं आया सर। ये एक डिटर्मिनेंट है बच्चा, ये क्या है, एक डिटर्मिनेंट है। अब हम क्या करते हैं कि इसके आर वन में देखो क्या किया हम, आर वन के जगह पर हमने क्या किया है, के आर वन किया है, किया है क्या?
आर वन के सभी एलिमेंट्स में हमने के से मल्टीप्लाई किया अगर वो के का वैल्यू मान लो थ्री है और इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना आ रहा है? टेन आ रहा है, तो इसका कितना आ जाएगा? थ्री इंटू टेन आ जाएगा। यही कह रहा, सिर्फ एक रो में मल्टीप्लाई किए हो तो समझ आ गया? इसमें थ्री मानो मल्टीप्लाई किया और इसमें टू कर देते हैं तो और किससे मल्टीप्लाई हो जाता था? टू से। समझ आ रहा है क्या? ये सिर्फ एक रो या एक कॉलम में अलाउ करता है, ध्यान चाहूँगा मैं, समझ आ रहा है क्या? तो अगर आपने के से मल्टीप्लाई किया है तो कितना हो जाएगा? कितना हो जाएगा ये? के डेल्टा। कितना हो जाएगा? के डेल्टा। सही है। अच्छा मान लो, मान लो यहां से हमने ये ऑपरेशन किया कि आर वन के जगह पर K one R one and and R two के जगह पर के टू are to. बोलो बच्चा, समझ आ रहा है क्या? तो क्या हो जाएगा? बोलो बोलो, डेल्टा टू किसके इक्वल हो जाएगा? बोलिए, K one A one, K two A two, K three A three. बोलो बोलो आगे बोलो, K one B one, K two B two, K three B three. सही है क्या? और बोलिए इधर C one C two C three, इसका वैल्यू किसके इक्वल आएगा बच्चा? बोलो के वन के वन, बोलो K one K two into जो टू आने वाला है किसके इक्वल होगा? के वन के टू, किसमें मल्टीप्लाई किए थे? डेल्टा में। अच्छा सर, क्या सर कुछ भी लिख देते हैं आप सर, यहां पर के वन लिखे हैं सर आप, ओहो। सब में के वन से, किससे? सब में के वन से हुआ था, हुआ था क्या? और ये किससे? के टू से, ये के टू से, सही है ना? आर वन में किससे हमने मल्टीप्लाई किया? आर वन में किससे किया था? के वन से, और are to में के टू से, are to में के टू से, सही है क्या? बोलो। अगर आर थ्री में भी किसी से मल्टीप्लाई करने का मन है कर लो, तो फिर उससे भी मल्टीप्लाई, एक ही रो में होगा या सिर्फ एक ही कॉलम में होगा, ध्यान दीजिएगा कुछ नंबर। अच्छा इसका मतलब सर उल्टा भी कर सकते हैं, अगर हमें आर वन में कुछ कॉमन दिखेगा क्या उसको बाहर निकाल सकते हैं क्या? अरे बोलो, बोल नहीं रहे तुम लोग सच में? आर वन में कुछ कॉमन दिखा बच्चा, जैसे आप कह रहे हैं, आप कह रहे हैं कि टू थ्री फोर, ठीक है, हाँ या ना, वन टू थ्री और four six eight, four six eight, सही है क्या? जब कुछ मल्टीप्लाई कर सकते हैं तो क्या हम कुछ कॉमन नहीं खींच सकते हैं क्या? क्या सबसे कॉमन आएगा कि किसी एक ही रो कॉलम से आएगा? एक ही से आएगा। यही मेजर डिफरेंस है मैट्राइसेस और डिटरमिनेंट, ध्यान देना कि क्या क्या कॉमन आएगा बच्चा। देखो ध्यान से, two three four, one two three, और यहां से लग रहा है टू कॉमन आ रहा है, आ रहा है क्या? बाहर निकाल दो, क्या हो जाएगा? टू थ्री फोर। क्या ये दोनों इक्वल हो गया क्या? वैल्यू क्या आएगा? जीरो। समझ पा रहे हैं क्या? आसान है। तो जरूरी नहीं कि एक टाइम में एक ही प्रॉपर्टी यूज होगा, है ना। एक प्रॉपर्टी आपने लगाया फिर दूसरा प्रॉपर्टी आपको दिखने लग जाएगा। सही है, सच में टफ है, आप मल्टीप्लाई भी कर, अच्छा कॉमन, कॉमन लेना है, मैट्रिक्स, मैट्रिक्स में क्या होता था बताओ? सभी एलिमेंट से कॉमन आता था, मल्टीप्लाई भी कर रहे हैं तो सभी एलिमेंट में कर रहे हैं। डिटर्मिनेंट में क्या हो रहा है? किसी एक रो से कॉमन आएगा, एक कॉलम से कॉमन आएगा, मल्टीप्लाई भी करोगे तो, समझ आया? तो एक बढ़िया सा सवाल बनता है, देखिए कि एक मैट्रिक्स है, एक मैट्रिक्स है बच्चा थ्री बाई थ्री ऑर्डर का, वन टू वन थ्री, बात नहीं सुनाई भी दे रहा है और दिखाई भी दे रहा है, थ्री वन और थ्री टू थ्री थ्री, ठीक है, ये है एक स्क्वायर मैट्रिक्स है थ्री बाई थ्री ऑर्डर का। हम क्या कहना चा-, चाहते हैं कि इसमें आप, अ, किससे मल्टीप्लाई करो, फाइव से मल्टीप्लाई करो, किससे? फाइव से, फाइव ए करो। अरे बोलो बच्चा, मान लो कि सबसे पहले मल्टीप्लाई करने से पहले इसका डिटर्मिनेंट आपने निकाला और इसका वैल्यू डेल्टा आया, कितना आया? डेल्टा। और अब हम डिटर्मिनेंट निकालना चाहते हैं कुछ मल्टीप्लाई करके, हेलो हेलो, कुछ मल्टीप्लाई करके निकालना चाहते हैं, बोलिए क्या होगा? मल्टीप्लाई करेंगे, क्या हो जाएगा? Five A one one, five A, five A one two, हाँ या ना, फाइव ए वन थ्री, बोलो five A two one, five A two two, five A three two three, बोलो five A three one, five A three two और फाइव ए थ्री थ्री, बोलो बच्चा हाँ या ना? और मैं कह दूं कि फाइव ए का डिटर्मिनेंट निकालो, फाइव ए का डिटर्मिनेंट निकालो, क्या होगा, क्या होगा बोलो? फाइव, ये होगा कि नहीं होगा? फाइव सब में से कॉमन आएगा क्या? एक बार लिख देते, एक बार लिख देते, फाइव ए वन वन, ओहो इतना बार लिखना है फाइव की, five A one two, five A one three, five A two one, five A two two, five A बोलो two three, five A three one, five A three two, five A three three, सही है? अब क्या होगा, क्या होगा बोलो? जो फाइव ए का हम डिटर्मिनेंट निकाल रहे थे वो कैसे आएगा? फाइव एक रो से कॉमन आया, आया क्या? फिर फाइव दूसरे रो से कॉमन आया और फिर फाइव तीसरे रो से कॉमन आया, आया क्या? जो बचा हुआ क्या बचा? A one one, A one two, A one three, A two one, A two two और A two three, A three one, A three two और ए थ्री थ्री। बोल बच्चा आया ना? और हम क्या देख पा रहे हैं कि ये, ये किसके बराबर था, किसके बराबर था? डेल्टा के बराबर था। समझ रहे हैं क्या? तो आपने, आपने क्या किया, आपने क्या किया? तो हम कह सकते हैं कि अगर किसी नंबर से मल्टीप्लाई करके और फिर क्या करोगे, डिटर्मिनेंट निकालोगे, तो बताओ वो उस, उस मैट्रिक्स के करस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट का वैल्यू का कितना टाइम होगा? क्या, क्या हमेशा क्यू टाइम होगा क्या? यहां पर थर्ड ऑर्डर का था तो तीन बार कॉमन आएगा, समझ रहे हो क्या? अगर सेकेंड ऑर्डर का होता तो दो ही बार कॉमन आता ना। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? तो ये, ये ध्यान रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चा, ये ध्यान रखिएगा कि किसी मैट्रिक्स में कोई स्केलर मल्टीप्लाई करके और फिर डिटर्मिनेंट निकालो, फिर डिटर्मिनेंट निकालो, तो वो ओरिजिनल डिटर्मिनेंट के, ओरिजिनल डिटर्मिनेंट के वैल्यू का कितना होता है? के to the power N times होता है।
सही है? कौन सा प्रॉपर्टी है ये? कौन सा प्रॉपर्टी? स्केलर मल्टीपल प्रॉपर्टी। ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पावरफुल प्रॉपर्टी। जो भी थ्योरीज एक्सप्लेन करते हैं ना, ये आपके वीएनएस बैच में भी काम आएगा। वहां क्या प्रॉपर्टी बदल जाएगा क्या? बस क्वेश्चन जो देंगे वो लेवल बदल जाएगा, है ना, एग्जांपल्स के थोड़े से लेवल बदल जाएंगे, समझ रहे हैं क्या? तो प्रॉपर्टी नहीं चेंज होने वाला, यही प्रॉपर्टी दोबारा से सब आने। क्या हो गया सर? क्या हो गया सर? सर ये गायब कर दिए सर आप। क्या था जी? फाइव ए का डिटर्मिनेंट किसके बराबर? Five into five into five. क्या? A one one, A one two, A one three. हाँ या ना बच्चा बोलो। अब तो सिर्फ फाइव ही लिखने का मन हो रहा है। हाँ, टू वन, टू टू और टू थ्री। बोलो थ्री वन, थ्री टू और थ्री थ्री। ये किसके इक्वल? किसके इक्वल? डिटर्मिनेंट ऑफ ए के इक्वल। डेल्टा के सर इक्वल। किसके इक्वल? डेल्टा इक्वल। बोलो बच्चा, डेल्टा के इक्वल। फाइव ए जो का डिटर्मिनेंट आया वो ये। इसका मतलब कि अगर हम के से मल्टीप्लाई करके फिर डिटर्मिनेंट निकाले तो क्या हो जाएगा? K to the power N into determinant of A के इक्वल हो जाएगा। सही है? सच में? आइए अब आगे देखते हैं, अब आगे देखते हैं बच्चा, आगे देखते हैं। ये देखो बड़ा इंपॉर्टेंट बात क्या है। पहला पॉइंट क्या कह रहा है? By this property we can take out common factor from any one row, from any one row और one column of a given determinant. समझ आ रहा है क्या? है ना, मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं और कॉमन भी खींच सकते हैं। सही है, ये बात समझ आ रहा है। अगला क्या बोल रहा है? If two row and columns of determinant are proportional, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। ये जो है, ये जो कह सकते हो, अ, एक्सटेंशन ऑफ प्रॉपर्टी थ्री है, ये प्रॉपर्टी थ्री ही है। प्रॉपर्टी थ्री क्या कहता था? रिपीटेशन प्रॉपर्टी, हाँ या ना? और ये क्या बोल रहा है? प्रॉपर्टी थ्री का ही एक्सटेंशन, ध्यान से देखो, प्रॉपर्टी थ्री का ही एक्सटेंशन है। कह रहा है कि एनी टू रो और कॉलम डिटरमिनेंट प्रोपोर्शनल, प्रोपोर्शनल का मतलब कुछ कॉमन खींच सकते हैं, बोलो हाँ या ना? अरे बोल बच्चा, then the, then the value of determinant क्या होगा? जीरो। बोलो कौन सा इसमें से क्या है, क्या प्रोपोर्शनल है, क्या प्रोपोर्शनल है, कौन है? R one and R three. अरे बोलो R one proportional to R one proportional to R three. सही है क्या? वहां से हम कॉमन खींच सकते हैं, क्या कॉमन ला सकते हैं बताइए तो, क्या कॉमन आएगा? तो वहां से आप थ्री कॉमन लो, आर वन, आर वन हो गया और आर थ्री, थ्री कॉमन लीजिए तो ये टू, आर वन के साथ कुछ भी नहीं हुआ था, आर टू के साथ भी कुछ भी नहीं हुआ था, और ये क्या हो जाएगा टू माइनस थ्री और फाइव, तो जीरो आना था कि नहीं था? थ्री इंटू जीरो किसके बराबर होगा? जीरो के इक्वल होगा। समझ रहे हैं? बोलो बच्चा, क्लियर हो रहा है? तो ये प्रॉपर्टी थ्री ही है। प्रॉपर्टी थ्री एकदम डायरेक्ट से आपको नहीं देगा कि ये इक्वल ये इक्वल जीरो करो, कुछ कॉमन लेना पड़ सकता है, कुछ मल्टीप्लाई डिवाइड करके इक्वल बनाना होता है। देखो प्रॉपर्टी जो भी सिखा रहे हैं उनका अल्टीमेट जो पर्पस है वो दो रो या दो कॉलम में सेम नंबर बनाना। सेम बनेगा तो समझ आ रहा है क्या फायदा होगा? अरे बोलो हाँ या ना? या किसी एक रो में सारे के सारे एलिमेंट वन बनाना, वन बनने से क्या फायदा होगा कि जैसे ही वन बनेगा ना तो हम जीरो क्रिएट कर सकते हैं, दो को जीरो क्रिएट कर सकते हैं। तीन ही पर्पज है प्रॉपर्टीज को यूज करने का। पहले सारा प्रॉपर्टी मैं बता दूं, फिर वो उस बात पर आएंगे, क्योंकि अभी आगे कुछ प्रॉपर्टीज हैं वो यूज होते हैं सबसे ज्यादा और अभी आपको पता नहीं चलेगा। ये क्या बोल रहा है, if A is square matrix order n, then क्या होगा, के ए का डिटर्मिनेंट किसके बराबर होगा, k to the power n of determinant A. सही है, k to the power n into determinant A, सही है ना। ये ध्यान रहेगा, इस पर, इस पर बोर्ड बहुत बड़ी, बहुत बार सवाल पूछा है, ध्यान रखिएगा, है ना, कई बार, और इसीलिए एक सवाल इस पर हम लेकर के भी आ गए हैं। क्या बोला, बोलो, एज टू बाई टू मैट्रिक्स, इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू कितना, कितना, फोर। क्या बोला, डिटर्मिनेंट ऑफ थ्री ए निकालो, नहीं बता सकते हो क्या, क्या आएगा आंसर, बोलिए sir. Determinant of three A जो होता है सर क्या हो जाएगा, थ्री के पावर कितना, two into determinant of A होगा। बोलो नाइन इंटू कितना आया था, फोर, कितना, thirty six. This is your answer. कभी कभी उल्टा दे देता है, ये दिया और ये पूछ लेगा। हेलो हेलो, कर लोगे क्या, उल्टा भी देगा, हम कर सकते हैं कि डिटर्मिनेंट मल्टीप्लाई करने के बाद जो मैट्रिक्स बना था उसके करस्पॉन्डिंग डिटर्मिनेंट वैल्यू थर्टी सिक्स है, तो बताओ डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना होगा। सही है, तो हमारे पास के का तो वैल्यू रहेगा ना, के टू द पावर ऑर्डर भी रहेगा हमारे पास, तो सिर्फ यही ना अननोन है हमारा, नहीं निकाल सकते हैं क्या, बोल ही नहीं रहे हैं आप लोग सच में। बहुत बढ़िया बच्चा। कितने प्रॉपर्टी है सर, छह है, छह, घबराओ मत, घबराओ मत, है ना। सम और, अ, क्या है, सम प्रॉपर्टी, आसान है, ये भी आसान है, बहुत आसान है। क्या कह रहे हैं एक बार दोबारा पढ़िए, पढ़िए बच्चा। Sum or all the elements of a row or column of a determinant are expressed as the sum of two or more terms. Then the determinant can be expressed as the sum of two or more determinants. नहीं समझ आया सर, कोई बात नहीं, आया, सच में आया। <laughs> सम, दोबारा पढ़ो, sum or all the elements of a row, sum मतलब कुछ या सारे के सारे, कुछ या फिर सारे के सारे elements of a row of a determinant are expressed as the sum of two or more terms, then the determinant, आइए समझते हैं, समझ गए, कितना समझ गए आप। देखो ये जो डिटर्मिनेंट है ये, ठीक है, इसका एक रो, एक रो में देखो एलिमेंट्स को क्या किया गया, दो, दो एक्सप्रेशन क्या अल्फाबेट के सम में लिखा गया है, अरे बोलो स्प्लिट करके लिखा हुआ है। तो ये कह रहा है कि इसको आप क्या कर सकते हो, अलग अलग है ना, स्प्लिट कर सकते हो। अगर किसी एक रो या फिर एक कॉलम, अभी रो का बात कर रहे हैं, एक रो के सारे के सारे एलिमेंट या फिर कुछ एलिमेंट दो टर्म में एक्सप्रेस करके लिखे गए हों, दो टर्म में एक्सप्रेस करके लिखे गए हों, सिर्फ एक ही रो का बात कर रहा है, बाकी सब के साथ कुछ नहीं होना चाहिए, फिक्स होना चाहिए। तो कह रहा है कि उसको आप दो डिटरमिनेंट में ब्रेक कर सकते हो। आप आर वन देखो, ध्यान से देखो, आर वन के एलिमेंट को हम क्या कर रहे हैं, स्प्लिट कर रहे हैं। आर वन के एलिमेंट को हम स्प्लिट करने जा रहे हैं। तो बच्चा आर टू और आर थ्री को आपको एज इट इज रखना होगा, दो डिटरमिनेंट बनाना है ना, तो R two and R three दोनों ही डिटरमिनेंट में सेम रहेंगे। समझ आ रहा है क्या? ध्यान से देखिए, क्या स्प्लिट हुआ है? क्या स्प्लिट हुआ है? दोनों में क्या सेम है? दोनों में क्या सेम है? अरे बोलो, क्या आर टू और आर थ्री क्या है? दोनों में सेम है, सिर्फ एक ही स्प्लिट होगा। समझ आया? अच्छा, उल्टा भी कर सकते हैं। मैट्राइसेस में था कि आप ऐड करते, देखो ये भी मेजर डिफरेंस है मैट्रिक्स और डिटरमिनेंट में, कि मैट्रिक्स में था कि आप ऐड करते थे, हर एक करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड होता था। यहां पर कौन ऐड होगा? किसी एक रो या फिर एक कॉलम के एलिमेंट ऐड होंगे, बाकी सब कांस्टेंट होना चाहिए। समझ आ गया? तो यहां पर एडिशन करेंगे तो ऑब्वियसली कैसे एडिशन होगा बच्चा? आर टू और आर थ्री कांस्टेंट है, तो कौन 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 एडिशन कब हो सकता है? जब दो रो या फिर दो कॉलम क्या होना चाहिए? कांस्टेंट होने चाहिए, तभी एडिशन कर सकते हैं। अगर उल्टा बात करें तो क्लियर हो रहा है क्या? डिटरमिनेंट मैट्रिक्स में ऐसा होता था क्या? मैट्रिक्स में क्या होता था? कैसा में सिर्फ ऑर्डर सेम होना चाहिए, सारे के सारे करस्पॉन्डिंग एलिमेंट ऐड हो जाते थे। ठीक है, सच में? तो इसका यूज कैसे है सर? इसका यूज देखो ऐसे, बड़ा खूबसूरत यूज है। क्या देखिए, स्प्लिट करते हैं क्या? किसको स्प्लिट करें? स्प्लिट करते हैं इसको, क्या बनेगा बच्चा? ध्यान से देखो, हाँ X Y Z A B C, हाँ या ना? अच्छा सेम चीज इसमें भी एक्स वाई जेड और क्या ए बी सी, बोल बच्चा। और जो स्प्लिट हुआ है वो क्या है? एक्स वाई जेड, इधर बोलिए टू ए टू बी और टू सी, सही है क्या? अब बोलो, अब बोलो, क्या ये जीरो हो जाएगा? क्या क्या ये जीरो हो जाएगा? और ये भी जीरो है, यहां से टू कॉमन उठाओ ना, टू कॉमन उठाओ आप, X Y Z A B C और ए बी सी, क्या ये भी जीरो है? टू इंटू जीरो क्या हो जाएगा? ये भी जीरो। <coughs> समझ आया? तो ये, ये पावर है स्प्लिटिंग का। आपको उल्टा अगर ऐड कर, ऐड करने का तो कहीं यूज नहीं होगा, है ना, लेकिन ये स्प्लिट करने कहीं ना कहीं पड़ सकता है आपको। सही है? बोलो बच्चा, टफ लग रहा है? एक और आखिरी प्रॉपर्टी बहुत इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा प्रॉपर्टी ऑफ इनवेरिएंस। ये क्या है सर? इनवेरिएंस मतलब पता नहीं, हमको भी नहीं पता है। प्रॉपर्टी ऑफ इनवेरिएंस का मतलब होता है वो एलिमेंट्री ऑपरेशन का थर्ड वाला ऑपरेशन याद है क्या आपको? क्या करते थे हम? आर वन की जगह R one plus R two, R one की जगह R one plus K R two करते थे क्या? उसी को बोलते हैं। समझ आ गया? एलिमेंट्री ऑपरेशन का जो थर्ड वाला ऑपरेशन था, अरे बोलो बच्चा, ये कह रहा है the value of the determinant remains the same if we make the operation like this. R I के जगह क्या करने जा रहे हैं? के R I plus K R J. C I की जगह क्या करने जा रहे हैं? सी आई प्लस के सी जे। अरे बोल नहीं रहे हो, ये तो हमने किया हुआ है ना, किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है? और ये ऑपरेशन सबसे ज्यादा पावरफुल है, 90% टाइम्स यही यूज होगा। समझ रहे हैं क्या? जैसे देखिए क्या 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 कर सकते हैं, बोलो क्या कर सकते हैं? आर वन की जगह क्या यूज कर सकते हैं? R one plus R two use कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं? आर वन की जगह क्या यूज कर सकते हैं? R one minus R two use कर सकते हैं। और बोलो आर वन की जगह बच्चा, आर वन की जगह बोलिए R one plus three R two use कर सकते हैं, कर सकते हैं कि नहीं? बोल ही नहीं रहे आप लोग, सही है? वैसे ही वैसे ही वैसे ही बोलिए, सी वन की जगह क्या यूज कर सकते हैं? C one plus two C two use कर सकते हैं। ऐसा हाँ सी थ्री भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सी थ्री भी कर सकते हैं। समझ आ रहा है क्या? अरे बोलो, क्लियर है क्या? अच्छा, क्या सी टू के जगह, सी टू की जगह C one plus three C two कर सकते हैं क्या? क्या ऐसा कर सकते हैं? नहीं, ये नहीं होगा बच्चा, क्योंकि आप जिसके जगह पर लिखने जा रहे हो उसको ऐड करना है, उसके साथ कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना है। समझ रहे हैं क्या? बोलो बालक, हाँ या ना? ये, ये अलाउ है लेकिन ये अलाउ नहीं है, ध्यान दीजिएगा। जैसे ये देखिए, आ रहे, आ रहे, उस पर दोबारा आएँगे, जो आपको कंफ्यूजन हो रहा है आगे भी है कुछ, अगले दो स्लाइड में वो कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। मुझे पता रहता है कहाँ कहाँ कंफ्यूज हो सकते हो। ये इसका वैल्यू निकालना है। अब एक्सपेंशन करने जाओगे बड़ा लगेगा टाइम, लेकिन ये प्रॉपर्टी नंबर सिक्स यूज करके, है ना, प्रॉपर्टी सिक्स यूज करके ये क्या बोलेंगे इसको, किंग प्रॉपर्टी बोलेंगे हम लोग। इसको क्या कहेंगे? किंग। किंग यूज करो। ये क्या है? ये बोलने में भी बड़ा अजीब लग रहा है, हम बोलेंगे कि किंग यूज करो। बोलो बच्चा, किंग यूज करके हम लोग इसका वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं। बस किंग यूज करने आना चाहिए। और ये कैसे आएगा? कम से कम आठ दस क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के बाद आएगा। कैसे बोलो, कैसे बोलो, कैसे? डायरेक्ट इसका वैल्यू जीरो है बच्चा, मुझे दिख रहा है। हाँ गजब, खत्म। ये कह रहा है कि सर सी टू के जगह पर, सी टू के जगह पर क्या कीजिए सर, गलत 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 सर, सर, सर सी वन के जगह पर दिखा कि नहीं दिखा आपको? C one plus nine C two कर दीजिए। समझ आया? खत्म, जीरो। अब ये कैसे प्रैक्टिस से दिखेगा, एकदम से तो पहले ही क्वेश्चन में नहीं दिखेगा, कुछ बच्चों को दिख गया। क्या होगा बोलो, क्या होगा? C one plus nine C two, two plus sixty three कितना? सिक्सटी फाइव, थ्री प्लस कितना? सेवेंटी फाइव। अरे बोलो हाँ या ना, बोलो कितना? एटी सिक्स। क्लियर है? ये अभी दिखा कि पहले से देखे हो? अभी दिखा, अभी दिखा, गुड गुड। ये क्या? सेवन एट और नाइन, सिक्सटी फाइव, सेवेंटी फाइव और एटी सिक्स, क्या हो जाएगा बच्चा? जीरो। क्लियर है? एक्सपेंशन करने की आवश्यकता पड़ी नहीं। ऐसे ही क्वेश्चन में दे करके वो बोलता है बिना एक्सपेंशन के आंसर निकालो, तो आपको करना पड़ेगा। हाँ ये देखो, ये देखो, क्या दिख रहा है आपको? किंग, किंग यूज कर सकते हैं क्या हम लोग?
स्प्लिट करने से कोई फायदा नहीं होगा क्योंकि इस बार वैसा कुछ है नहीं, स्प्लिट मत करो। ये पता है क्या लिखा, ए बी प्लस ए सी लिखा हुआ है, और ये लिखा बी सी प्लस ए बी लिखा हुआ है, और ये सी ए प्लस बी सी लिखा हुआ है। यहां अगर हम कहें कि ए बी प्लस बी सी और प्लस सी ए, ये तीनों टर्म कहीं ना कहीं दिख रहे हैं, तो इसमें कौन मिसिंग है? बी सी मिसिंग है। इसमें कौन मिसिंग है? ए सी मिसिंग है। और इसमें कौन मिसिंग है? ए बी मिसिंग है। दिख रहा है क्या आपको? अरे हाँ या ना? तो उस मिसिंग को हम सही कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं बताओ, कैसे कर सकते हैं? सी थ्री की जगह सी टू ऐड कर दो, सी थ्री, हाँ सी थ्री की जगह क्या करो, सी थ्री की जगह सी थ्री प्लस क्या कर दो, सी टू कर दो। तो उससे होगा क्या सर? आप वो लाना क्यों चाहते हैं? क्योंकि हर जगह अगर सेम बन जाएगा ना, कॉमन उठा सकते हो उसको। हेलो, नहीं आया। ये, ये क्या हुआ? बीसी बोलो, सी ए और ए बी, और यहां पर क्या बनेगा? A B plus B C plus C A, A B plus B C plus C A. अरे बोल नहीं रे बच्चा, A B plus B C plus C A. क्या इसको कॉमन उठा सकते हैं क्या? क्या कॉमन ले लिया जाए? तो जैसे ही कॉमन लोगे क्या बचेगा? A B plus B C plus C A, और इधर बच्चा वन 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 बोलो, बी सी सी ए और ए बी, और अच्छा वन, अरे यार ये तो गड़बड़ हो गया फिर सर, क्वेश्चन गड़बड़ है, क्वेश्चन गड़बड़ है, क्वेश्चन गड़बड़ है बच्चा बच्चा बच्चा, क्वेश्चन गड़बड़ है। एनसीईआरटी है तुम लोगों के पास? नहीं सर मॉड्यूल है, मॉड्यूल आप दिखा देते हैं। ये क्वेश्चन गड़बड़ है, यहां क्या होगा? वन होगा। डिटर्मिनेंट का मॉड्यूल किसी के पास तो होगा, या वन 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 होगा। अरे घोड़ों किसी के पास तो होगा। हाँ वही तो, मेरा हाथ देख रहे हो गलत नहीं हो सकता है, उसको भी पता, दिमाग भले ही इसे स्पाइनल कॉर्ड काम करता है। यहाँ पर बायोलॉजी पढ़े हो ना तुम लोग, इतने सालों से इस डिटर्मिनेंट को इसने लिखा है कि वो गलत जा ही नहीं सकता। एनसीईआरटी का सवाल है ना, इसलिए क्या होगा बोलो, क्या होगा? अभी तो एग्जाम्पल सिखा रहे हैं आपको, क्वेश्चन थोड़ी हो रहा है। क्या आंसर आएगा इसका? जीरो। समझ रहे हो? बोलो हाँ या ना, सही है? इधर आइए बच्चा। अब देखो इसी प्रॉपर्टी सिक्स किंग के बारे में बात कर रहा है। क्या बात कर रहा है कि if we have to prove given result using properties of determinant, in such cases we try to make maximum zeros. हम प्रॉपर्टी यूज ही इसीलिए करेंगे कि किसी एक रो या एक कॉलम में ज्यादा से ज्यादा जीरो बना सकें। अगर तीनों बना सकते हो तो तब मजा ही आ जाएगा। अरे बोलो हाँ या ना। लेकिन तीन जनरली नहीं बनेंगे, दो बनाया जा सकता है। और जब किसी एक रो एक कॉलम में दो को जीरो बन जाएगा तो भी काम आसान हो जाता है कि नहीं हो जाता है? बोलो हाँ या ना? तो वही कह रहा है कि क्या क्या करते हैं हम, ट्राई करना चाहते हैं ना क्या, we try to make, we try to make maximum zero, ध्यान दीजिएगा, इन अ रो और कॉलम एंड देन वी एक्सपैंड। और जरूरी नहीं कि हर बार एक्सपैंड ही करेंगे, जब बोल देगा तो एक्सपेंशन भी नहीं कर सकते हो, सही है क्या? अच्छा, फिर आगे वी कैन आल्सो अप्लाई, ये कह रहा है कि हम ये भी अप्लाई कर सकते हैं कि देखो आर वन की जगह पर बच्चा हमने क्या किया, आर वन प्लस क्या किया, बोलो, मान लो के वन आर टू किया, क्या किया, K one R two. Hello hello, अरे हाँ या ना, बोल नहीं रहे आप। अच्छा अब क्या करो, अब क्या करो, आर वन की जगह पर आपने ये किया है, अब अगले स्टेप में आर वन बदल चुका होगा, अगले स्टेप में आर वन बदल चुका होगा, आर वन क्या बन चुका होगा, ये हो चुका होगा। अरे बोलो हाँ या ना, आर वन ये बन चुका होगा क्या? अब उसमें क्या करो कि आर थ्री को मल्टीप्लाई करो, उसमें क्या करो, आर थ्री को मल्टीप्लाई करो, किसके साथ बच्चा, किसके, किसके साथ, के टू के साथ, और तब उसके साथ ऐड कर दो। समझ आया? अरे हाँ या ना, क्लियर हो रहा है क्या? मतलब हम कभी आर वन के जगह पर, आर वन के जगह पर R one plus K one R two plus K two R three भी कर सकते हैं, या चलो के के जगह पर हम कुछ और लिख देते हैं, अल्फा बीटा कर देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात? यहां क्या हो जाएगा अल्फा, और यहां पर क्या हो जाएगा बीटा। समझ आया? आप सिर्फ एक ही नहीं, आप आर वन की जगह R one plus alpha R two ये तो कर सकते हैं, ये तो हमने किया पीछे, लेकिन अब उस एक ही स्टेप में आप क्या करो, एक ही स्टेप में क्या करो, बीटा आर थ्री भी कर दो। और ये सबसे ज्यादा कुछ मल्टीप्लाई करने के बजाय मैं बताता हूं कैसे यूज होता है। ये यूज होता है कि आर वन के जगह पर सबसे ज्यादा जो ये तीनों एक साथ यूज होता है ना, वो R one plus R two plus R three होता है। समझ रहे हैं क्या? या फिर R one plus R two minus R three होता है। इस तरह से यूज होगा कि इसमें वन मल्टीप्लाई किए, इसमें वन मल्टीप्लाई किए। समझ आ रहा है क्या? अरे बोलो। देखो बच्चा दोबारा से, दोबारा से ये किंग प्रॉपर्टी को दोबारा से रिवाइज करते हैं। ये जो प्रॉपर्टी है ना, ये किसी एक सिंगल स्टेप में, किसी एक सिंगल स्टेप में क्या कर सकते हो, दो बार अप्लाई कर सकते हो। आर वन के साथ आपने अप्लाई किया और किसके साथ, आर टू के साथ अप्लाई किया। आर वन के जगह पर क्या किया, R one plus something R two किया या आर थ्री कर दिया, बोलो हाँ या ना। और आर टू के जगह पर क्या किया, आर टू के जगह पर क्या किया, आर थ्री के। अब वो आर टू के जगह पर फिर तुम आर वन की तरफ मत भाग जाना, समझ आ रहा है? क्योंकि आर वन तो खुद ही बेचारा बदल रहा है। नहीं बोल रहे, ये समझाए थे कि नहीं सिखाए थे? आर वन की जगह क्या करो, R one plus R two करो, और आर टू की जगह क्या करो, R two plus R three करो। फिर वो तुम उधर जाओगे क्योंकि खुद ही बदल रहा है। नहीं आया, क्योंकि वो आर वन की जगह R one plus R two कर रहे थे, ये एक ऑपरेशन है। अब दूसरा ऑपरेशन मतलब आप अगले स्टेप में करने वाले थे ना, वही ऑपरेशन यहां कर दिए स्टेप बचाने के लिए। तो जब कर रहे हो तो वो बदल चुका कि नहीं बदल चुका है? तो क्या आर वन के साथ खेलेंगे कि अब आर थ्री के साथ खेलेंगे? आर वन का आर टू के साथ खेले हो, अरे बोलो हाँ या ना, या आर वन का आर थ्री के साथ खेले हो तो आर टू का भी आर थ्री के साथ खेलो। जिस जो बदलाव कर रहे थे, जिस रो या कॉलम के साथ, उसके साथ नहीं खेल सकते, ये खुद बदल रहा है। तो एक सिंगल स्टेप में हम अलाउ कर रहे हैं कि आप ये ऑपरेशन दो से ज्यादा बार मत यूज करना, आर वन के साथ आर टू के साथ, आर वन के साथ आर थ्री के साथ, आर टू के साथ आर थ्री के साथ। समझ आया? तो ये किंग प्रॉपर्टी इसीलिए है क्योंकि 90% टाइम यूज होगा। समझ आ गया? और ये प्रैक्टिस से ही पता चलेगा बच्चा। अभी हम कितना भी आपको बता दें 100% ये फील नहीं आएगा प्रॉपर्टी। प्रैक्टिस करते जाएँगे, गलतियाँ करेंगे, सीखेंगे हम लोग। समझ आया? चले आ जाओ। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये डिटर्मिनेंट है, क्या किया गया है ध्यान से देखो। तो यहां से यहां जाने के लिए क्या किया गया होगा, यहां से यहां जाने के लिए क्या किया गया होगा बच्चा बोलो, क्या किया गया होगा, क्या किया गया? कॉलम वन की जगह पर क्या किया गया? कॉलम वन के, हाँ, कॉलम वन की जगह क्या किया गया? कॉलम वन की जगह बोलो, column one plus alpha C two plus beta C three. यही है क्या? यही है क्या? देखो तो लग रहा है कि नहीं लग रहा है? बोल ही नहीं रहे आप लोग। ए वन प्लस क्या? Alpha B one plus beta C one. इसका मतलब लग रहा है ना कि कॉलम वन की जगह क्या किया गया है? तो वो एक प्रकार, अच्छा ये काम सर दो बार नहीं कर सकते क्या? नहीं कर सकते, क्योंकि अपने आप में ये दो प्रॉपर्टी है। हमने बोला कि किंग प्रॉपर्टी को एक स्टेप में कितनी बार यूज करना है? मैक्सिमम दो बार, जरूरत पड़ा तो दो बार, नहीं तो एक ही बार आप यूज करो ना, मैक्सिमम दो बार। और इसमें अपने आप में दो बार है कि नहीं है? है कि नहीं है? तो ये एक बार यूज करेंगे कि दो बार यूज करेंगे? एक ही बार, मतलब ये अपने आप में दो बार है। क्लियर है? थर्ड ऑर्डर डिटर्मिनेंट के लिए जो किंग प्रॉपर्टी है वो मैक्सिमम एक स्टेप में दो बार यूज कर सकते हो, अगले स्टेप में फिर करो दो बार। अगर फोर्थ ऑर्डर का होता तो हम तीन बार यूज कर सकते थे, जो कि सिलेबस में ही नहीं है। जब भी प्रॉपर्टी का बात होगा तो क्या two by two second order का डिटर्मिनेंट का होगा कि थर्ड ऑर्डर का होगा? थर्ड ऑर्डर का होगा। तो जब भी थर्ड ऑर्डर तो हम ध्यान रखेंगे ना कि दो बार, दो बार, दो बार, दो बार, दिमाग को एकदम सब कॉन्शियस में डाल देंगे कि दो बार, दो बार। समझ आया? बोलो। देखो सी आई को C I plus alpha C J, समझ आ रहा है क्या? इसका मतलब क्लियर हो रहा है क्या? ये घर पर जो हमने स्टेटमेंट बोल दिया है ना, ये बोल दिया है, आप जाके समझना ये क्या लिखा हुआ है। चले आगे, चले, बोलो बच्चा। अब ये जो हम बोल रहे थे कि आर वन को आर टू के साथ, आर थ्री के साथ, सबके साथ एक साथ कर सकते हैं, वही कुछ प्रॉपर्टी देखो तो यहां लग रहा है क्या वैसा कुछ? क्या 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 बच्चा? अगर हम आर वन के जगह पर R one plus R two plus R three कर दें, देखो जब भी, जब भी कोई सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट दिख जाए, सिमेट्रिक दिख जाए या डायगोनल एलिमेंट सेम दिखने लग जाए, ये दो बात ध्यान रखना, पावरफुल, बहुत पावरफुल स्टेटमेंट। जब भी कोई सिमेट्रिक डिटर्मिनेंट दिखे या फिर डायगोनल एलिमेंट सेम दिखे तो आप एक बार इसको याद रखो कि सभी रो को जोड़ने से कुछ बन रहा है क्या, क्या सभी कॉलम को जोड़ने से कुछ बन रहा है क्या? तो देखो ना ये सिमेट्रिक है कि नहीं है, है कि नहीं है? समझ आ रहा है क्या? तो बोलो जब ऐसा करेंगे तो क्या होगा? जीरो जीरो जीरो, बोल बच्चा। और जब ये सब तो फाइनल आंसर क्या आएगा? नहीं आया। ऐड करें तो क्या बना था? समझ आया? किसके लिए, किसके लिए बोलो? सिमेट्रिक, सिमेट्रिक या फिर डायगोनल एलिमेंट्स, डायगोनल एलिमेंट्स क्या हो, डायगोनल एलिमेंट्स क्या हो, इक्वल। तो ऐसे डिटर्मिनेंट अगर आपको दिखेंगे तो एक बार ये प्रॉपर्टी जरूर ध्यान देना। कौन सा? किंग प्रॉपर्टी। किंग प्रॉपर्टी का ये वाला, एक साथ जोड़ने वाला, समझ आ रहा है क्या? एक साथ जोड़ने वाला, समझ रहे हैं क्या? अरे बोलो, यही जरूरी नहीं कि यही होगा, आप कॉलम के साथ भी कर सकते हो, C one plus C two, कभी कभी रो के साथ नहीं दिखेगा, कॉलम के साथ कर दीजिए। आप ये भी कर सकते हैं, सी वन के जगह पर C one plus C two minus C three, ये भी कर सकते हैं। समझ आ रहा है क्या? अरे बोलो, जब भी तीनों एक साथ होता है ना तो मैक्सिमम टाइम कुछ मल्टीप्लाई नहीं करना पड़ता है। मल्टीप्लाई डिवाइड वाली जो बातें होती हैं वो तब करते हैं जब क्या होता है, दो का बहोरा होगा। ये किंग प्रॉपर्टी क्लियर हुआ? तो देखो पहले पांच प्रॉपर्टी तो एकदम आसान है, जितना एफर्ट लगा आपको पांच समझने में, अकेले पी सिक्स को समझने में लग गया। पहला प्रॉपर्टी आसान है कि नहीं है? बोलो बच्चा, पिछली क्लास में हम जल्दी छोड़े थे, याद है? क्योंकि प्रॉपर्टी ही था पढ़ाना, हम याद करो। अब सोचो कि एक घंटा मुझे इतना समझाने में लगा, पंद्रह बीस मिनट समय बचा, कैसे करा पाते? या तो जल्दी जल्दी होता, समझ रहे हो? तो पूरा एक लेक्चर में प्रॉपर्टी रहेगा, इसको कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे ताकि कभी रिवाइज भी करना हो डिटर्मिनेंट में तो आके आप क्या करेंगे, प्रॉपर्टीज ही करेंगे। चला जाए आ गया। प्रॉपर्टी नंबर वन, कौन सा प्रॉपर्टी बोलो? बोर हो रहे हो क्या आप लोग? समझ आ रहा है ना एकदम अच्छे से? किताब पढ़ के नहीं समझ सकते, समझ ही नहीं आएगा क्या लिखा है। दूसरा प्रॉपर्टी क्या बोल रहा है? स्विचिंग प्रॉपर्टी। स्विचिंग प्रॉपर्टी समझ रहे हैं? बोलो बच्चा, स्विच करेंगे तो माइनस। तीसरा क्या है? तीसरा क्या है? रिपीट। सबसे आसान प्रॉपर्टी है, पावरफुल बट आसान है ना। अगर, अगर कहते किंग के बाद इसको क्वीन बोल सकते हो, किंग के बाद में कोई सबसे ज्यादा यूज होने वाला प्रॉपर्टी है तो यही है, लेकिन इतना आसान है, इसमें कोई एफर्ट ही नहीं लग रहा। सही है क्या? अरे बोलो, स्केलर मल्टीपल समझ आया था? अरे बोल बच्चा, ये, ये डिफरेंस दिखाता है किसमें, मैट्रिक्स में और डिटर्मिनेंट में। सही है, इससे कुछ रिलेटेड बातें, और ये बड़ी बहुत काम का है, इस पर सवाल मिलेगा आपको, पूछा है पेपर वाले ने। आ जाओ, ये देखो, ये देखो, ये सम प्रॉपर्टी, ये भी आसान है नहीं क्या? स्प्लिट करो है ना, लेकिन दो कांस्टेंट रखो, स्प्लिट करते टाइम कोई दो रो या दो कॉलम कांस्टेंट रखो, है ना। देखो ये भी एनसीईआरटी का ही सवाल था, ये जो हमने किया, समझ आ रहा है क्या? बोलो बच्चा। अच्छा ये काम का है, ये किंग प्रॉपर्टी, ये वाला ऑपरेशन। अच्छा ऐसा नहीं हो सकता सर कि एक ही स्टेप में हम एक तरफ रो के साथ करें और एक तरफ कॉलम के साथ करें, ऐसा कर सकते हैं? बताओ, आपने अलाउ किया है कि सर रो और कॉलम हम कर सकते हैं, लेकिन क्या एक ही स्टेप में कर सकते हैं? नहीं कर सकते, क्योंकि जब आर वन के साथ करने जा रहे हो, आर वन के साथ कर रहे हो बच्चा, तो वो आर वन क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? बोल नहीं रहे आप लोग। आर वन बदलने वाला है, अरे बोलो हाँ या ना। और फिर तुम कॉलम के साथ करोगे तो उसमें आर वन के एलिमेंट आएंगे कि नहीं आएंगे?
तो बिना बदले फिर कैसे अप्लाई कर दोगे? तो आप जिस स्टेप में दो बार ये अप्लाई करने जा रहे हो तो या तो दोनों रो करो या फिर दोनों कॉलम करो, अगले स्टेप में जो मर्जी करो। समझ आया? लेकिन एक स्टेप में, उस स्टेप में हम दोनों रो करेंगे या फिर दोनों कॉलम करेंगे। ये समझ आएगा यार, जब तक हम आठ दस सवाल नहीं करेंगे नहीं ऐसे रुक जाओ एकदम से हंड्रेड बोले तो कि प्रॉपर्टी सिक्स ही किंग है, किंग को इतना जल्दी समझ जाओगे, फिर किंग कैसा है बोलो, ऐसे नाम थोड़ी दिए गए किंग। आइए बच्चा आइए, ये ये समझ आ गया क्या? ये आया? अरे बोलो। अब देखो यहां से अब आपका क्वेश्चन प्रॉपर स्टार्ट होता है, क्योंकि पहले तीन चार सवाल जो है साइक्लिक डिटर्मिनेंट है, इनको साइक्लिक डिटर्मिनेंट बोला जाता है। कि अल्टीमेट टारगेट होता है ना हमारा, किसी एक रो या एक कॉलम में सेम नंबर क्रिएट करना, क्योंकि अभी हमने पीछे क्वेश्चन दिखाया कि सेम नंबर जब दिखता है तो उसको हम कॉमन टांग लेते हैं, वन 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 बन जाता है, वन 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 बनता है कि नहीं बनता है? और जब वन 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 बन जाता है तो क्या होता है पता है? दो को जीरो बनाना आसान हो जाएगा। कैसे? क्या इसको जीरो बना, याद करो एलिमेंट्री ऑपरेशन, क्या इसको जीरो बना सकते हैं हम? नहीं बना सकते सर। क्या इसको जीरो नहीं बना सकते घोड़े? अरे तुम आइडेंटिटी एलिमेंट मत सोचो कि सर वो तो वन है सर, हम कह रहे हैं क्या इसको जीरो तुम बना सकते हो? अगर मैं कहूं कि जीरो बनाना है, बना सकते हो? क्या करोगे? क्या इसको जीरो बना सकते हो? अरे बोलो, क्या दो को जीरो बन जाएगा? अगर हम दो जीरो क्रिएट कर चुके हैं और उसी कॉलम के अलॉन्ग एक्सपेंशन करेंगे तो एक ही कैलकुलेशन करना होगा ना एक एलिमेंट का। बोलो बच्चा, तो वही काम करते हैं। जब भी अल्टीमेट टारगेट है किसी एक रो एक कॉलम में सेम बनाना, क्योंकि उसके आगे का टारगेट क्या है? कॉमन उठा के वन बनाना, और उसके आगे का टारगेट क्या है? दो जीरो बनाना। समझ आ रहा है क्या? तो यहां पर तो पहले दो स्टेप ऑलरेडी डन है कि सेम और कॉमन उठाने का झंझट ही नहीं है, वन ऑलरेडी बना हुआ है। तो क्या करना है बच्चा, बोलो क्या करना है? आर वन की जगह क्या करें? R one minus R two. अरे बोलो बालक, एंड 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 बोलो, बोलो आगे क्या? Are to की जगह क्या? R two minus R three. समझ आ रहा है क्या? ये कौन सा प्रॉपर्टी है? दोनों कौन सा प्रॉपर्टी है? कौन सा प्रॉपर्टी? किंग प्रॉपर्टी। एक सिंगल स्टेप में कितनी बार कर सकते हैं? सर एक काम कीजिए ना सर, आर थ्री के साथ sir R three minus R two कर दीजिए सर, उसको भी जीरो कीजिए। कर सकते हैं क्या ये काम? कितनी बार हमने आपको अलाउ किया है? मैक्सिमम दो बार, क्योंकि यार आर थ्री के साथ R three minus R two करने जा रहे हो, अरे वो तो खुद ही बदल रहा था are to, तो मैक्सिमम दो ही बार कर सकते हैं, क्योंकि तीसरा का फिर चॉइस ही नहीं बेचारा, कहां जाए, चौथा है क्या कोई? आओ क्या होगा, क्या होगा? लेफ्ट हैंड साइड क्या बनेगा हमारा? बोलिए लेफ्ट हैंड साइड क्या बनेगा? बोलो, एक दो सवाल देख लो पहले। Zero A minus B, A square minus B square, सही है क्या? बोलिए इधर, बोलिए इधर, बोलिए। Zero B minus C, B square minus C square. बोलो बच्चा, वन सी और सी स्क्वायर, हाँ या ना? किसके लॉन्ग एक्सपेंशन करें, किसके लॉन्ग?
अब इन लोगों को सब गजनी आ गया है यार, इन लोगों को कुछ नहीं पता है किसके अलोंग एक्सपेंशन किया जाए। कुछ लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ये सी वन है कि आर वन है। स-, बता रहे हैं हम आपको, ये है, उनको सोचना पड़ता है पहले दो सेकंड कि ये सी वन है कि आर वन है। है तो वन, लेकिन आर सी वन बोल दिया करो, ठीक है। हाँ, एक्सपेंडिंग अलोंग बोलो, अलोंग बोलो, C one, expanding along C one sir, C one के अलोंग हमने एक्सपेंशन किया। बोलो क्या आएगा, क्या आएगा बच्चा? ये जीरो जीरो, पहले तो दो को जीरो मिलेगा, फिर बोलो वो जो है उसका साइन क्या होता है, प्लस होता है, इसका साइन क्या होता है, प्लस माइनस प्लस, और, और क्या होगा, ये डिलीट और ये डिलीट होगा क्या बच्चा, क्या बोलिए तो, A minus B, A minus B, A square minus B square, B minus C, B square minus C square, यही होगा क्या? देखो ए माइनस बी होगा क्या? चलो अब इसको मल्टीप्लाई करते, किधर गया, इसको मल्टीप्लाई करते बच्चा, दिस इंटू दिस, बोलो क्या होगा, ए माइनस बी, बोलो B square minus C square minus B minus C, A square minus B square. बोल ही नहीं रहे ये लोग बच्चा, क्या कॉमन आएगा बच्चा? यहां से दिख रहा है कि ए माइनस बी कॉमन आएगा, आएगा क्या? और, और क्या कॉमन आएगा, बी माइनस सी, दो, दोनों है क्या? तो यहां पर बचेगा बी प्लस सी और यहां पर क्या बचेगा, ए प्लस बी बचेगा। कुछ कैंसिल हो रहा है, क्या क्या, बी और बी कैंसिल हो गया, क्या बचा, A minus B, B minus C और C minus. This is your R H S, ध्यान से देख लो, this is your R H S. समझ आया क्या? तो हाँ या ना, क्लियर हो रहा है? हालांकि इसका एक ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन करने का तरीका भी सिखाएंगे आपको, लेकिन अभी नहीं, नहीं तो सभी क्वेश्चन में वही अप्लाई करोगे। समझ आ रहा है? बोलो। अब जैसे क्या ये सवाल नहीं हो सकता है क्या? होगा कि नहीं होगा? क्या करना होगा बच्चा? दो को जीरो बनाएंगे, एक्सपेंशन नहीं कर सकते, उसके बाद सिर्फ कैलकुलेशन होगा, होगा कि नहीं होगा? इतना काम तो हमने ऑलरेडी कर रखा है, ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा आया हुआ है, कर लेंगे। बोल नहीं रहे यार दोनों, टफ लग रहा है, कर सकते कि नहीं कर सकते? दो जीरो बनाओ, ये सब साइक्लिक डिटर्मिनेंट है। कुछ किताबें तो कहते हैं कि इनका वैल्यू याद करके रखो, समझ, लेकिन हम नहीं करेंगे यार, क्यों करेंगे, क्या काम है इतना। ये देखिए, ये देखिए, तो ये क्या सर कॉपी करके लाए हैं क्या सब क्वेश्चन? क्या दो जीरो बना सकते हैं? कैलकुलेशन है बच्चा, सिर्फ घर पर करोगे? अरे बोलो, आज ही जाके प्रॉपर तरीके से एकदम देखिएगा इन क्वेश्चंस को। यहां दो जीरो बनाओ, एक बचा रहेगा, उसके अलोंग एक्सपेंशन कर दीजिए। अब उसके बाद सिर्फ कैलकुलेशन है, क्योंकि आपको कॉमन लेना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा, फैक्टर बनाना होगा। आगे नाइन्थ क्लास का क्या होता था, पॉलिनोमियल फैक्टराइजेशन, एल्जेब्रिक आइडेंटिटी वाला फॉर्मूला आज याद आ रहा है सच में?
दिख गया होगा आपको क्या? हाँ, क्या करेंगे, C1 और R1 को जोड़ देंगे। बोल बच्चा, C1 के जगह, ये संगति का असर है बच्चा, <laughs> संगति का असर है। C3 के जगह पर C3 प्लस क्या करेंगे, C1 करेंगे। तो बताओ लेफ्ट हैंड साइड क्या बनेगा, लेफ्ट हैंड साइड क्या बनेगा, A B C, A square B square C square. बोलो A plus B plus C, A plus B plus C, A plus B plus C. अब क्या, अब क्या, हाँ कॉमन उठा लेंगे। Taking A plus B plus C common from C three, ये लिखना पड़ेगा आपको। क्या वन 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 बन जाएगा? क्या वन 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 बनते ही दिख जाएगा आपको? बस कर लोगे कि नहीं कर लोगे? तो देखो ना, जो A plus B plus C common लिए थे उसके अलावा वही तो आ रहा है जो पहले डिटर्मिनेंट था, क्योंकि डिटर्मिनेंट ही वही बन गया। कहां सर वो बना सर, यहाँ ए बी सी है, यहाँ ए स्क्वायर, यहाँ वन है सर, वहां पर यहाँ वन था, यहाँ अबे दो स्विच करो, दो स्विच करो, दो स्विच करो, वैसे वही बन जाएगा। और दो स्विच करने से डिटर्मिनेंट फर्क पड़ता है क्या? पहले आप वन को और ए स्क्वायर को यहां पहुंचाओ, ये वन यहां आ चुका है, क्या वन यहां आ चुका है? अब वन को यहां ले जाने के लिए एक और स्विच करो, होता है क्यों नहीं होगा, लेकिन उससे फायदा क्या? आप ए, हमको ए स्क्वायर बी स्क्वायर को यहां ले जाना है ना, अगर उस डिटर्मिनेंट की तरह देखना चाहते हो तो, तो धीरे धीरे पहले वन को बोलेंगे तो ए स्क्वायर को थोड़ा सा जगह दो, फिर बोलेंगे एबीसी, फिर भाई वन को जगह दो, इसका जगह ये है। समझ रहे हो क्या? ये फील हो रही है कि बस ऐसे ही जय माता दी कर रहे हो? सच में? बहुत बढ़िया बच्चा, बहुत बढ़िया, शाबाश शाबाश, खतरनाक बालक, खतरनाक। ये क्या करना होगा, क्या करना होगा बच्चा? स्प्लिट करेंगे। दिखने लगा? बोले तो कि दस, दस क्वेश्चन करना पड़ता है। एक एल्गोरिथम है ना, रेसिपी है, खाना कैसे पक जाएगा पहले भाई, टाइम तो लगेगा ना उसमें। क्या करें, स्प्लिट कर दें। तो देखो A B C, A square B square, ये होता है, ई नहीं होता है। हाँ हाँ, गंजड़ी कहीं का। A B C, A square B square, और बोलो के ए क्यू, के बी क्यू और के सी क्यू। अब एक बात बताएं, ये भी डिटर्मिनेंट यही वाला है, बस थोड़ा सा अवेयरनेस चाहिए। कैसे? पहले तो के उठाओ कॉमन, सबसे पहले के भगाओ, फिर इधर से क्या, इधर से, इधर से, इधर से, क्या के into A plus B plus K into A into B into C common आया? अब यही दोनों बन गया। नहीं सर, इधर उधर है, वो इधर उधर एडजस्ट हो जाएगा। अब पूरा डिटर्मिनेंट ही कॉमन ले लो, तो यहां बचेगा वन और यहां क्या बचेगा, के into A into B into C. अब वो जो डिटर्मिनेंट है यही वाला है कि नहीं है? नहीं आया।
सब लिंक है बच्चा, सबके सब लिंक है। कर पाओगे या फिर हम दिखाएं हम करके? समझ आ रहा है? वो लिखना पड़ेगा पहले इस एक स्टेप में taking K common from C three, अगले स्टेप में taking A common from R one, taking B common from R two, taking C common from R three, ये सब लिखना पड़ेगा आपको। प्रॉपर करोगे ना एकदम? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चा। आ, कौन सा डिटर्मिनेंट है? देखो बहुत दिमाग उसका ठीक है, शार्प है भाई। क्या है सिमेट्रिक? क्या याद आएगा? R one plus R two plus R three. जैसे ही R one plus R two plus R three करोगे, three Y plus K, three Y plus K, three Y plus K common. अरे सर वही तो चाहिए था, हाँ या ना? क्या वन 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 बनेगा? जैसे ही तीन वन दो जीरो बना सकते हो। नहीं समझ आ रहा यार, आ रहा है, सच में आ रहा है ना, सच में आ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, बहुत बढ़िया। इससे ज्यादा क्या है, क्या है? सिमेट्रिक है क्या? Five x plus four, five x plus four. अरे तुम ऐसे भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, मेरा आदत रो में है तो रो में कर रहा हूं। Five x plus four common टांग लोगे, तीन वन दो जीरो, एक ही काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है? क्या फाइव एक्स प्लस फोर दिख रहा है इधर? लाना था क्या? अब बताओ। <laughs> मतलब सब एक ही, क्या किया जाए? आज सर एक भी क्वेश्चन आप करने नहीं दिए हैं सर हम लोगों को, बहुत क्वेश्चन करना है, टेंशन काहे ले रहे हो? डिटर्मिनेंट पर दो सौ क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे क्या? ऐसे नहीं दिख रहा है ना, वही है कि तुम्हारा एक बार दिमाग को ऐसे दे दिया ना डायरेक्शन कि तू वाई एक्सिस में चलना है, तो तुम फिर एक्स में चलना ही बंद कर देते हो। अरे भाई साइंस पढ़ रहे हो, एक बार देखो क्या हो रहा है। C one plus C two plus C three दिख रहा है क्या आपको? बोलो बच्चा दिख रहा है क्या? क्या दिख रहा है? Two x plus two Y plus two Z दिखा? अरे यहाँ एक एक्स था तो एक एक्स यहां से मिल जाएगा, एक वाई तो मिलेगा नहीं मिलेगा? यहां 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 क्या हो जाएगा? टू जेड टू वाई और टू एक्स होगा क्या? यहां भी two x plus two Y होगा क्या? Two into x plus Y plus Z common ले सकते हो क्या? वो चाहिए था क्या? अरे सर बहुत चीज चाहिए था सर, और भी स्क्वायर भी चाहिए तो और भी तो आएगा ना। तो यार तीन वन बन गया क्या? इसको करो, इसको करो, इसको करो, इसको सब लोग करो, नहीं तो घर जाके बोलोगे आज मास्टर कुछ नहीं पढ़ाया है।
देखिए कॉपी सादा है एकदम, आ गया ना? वाह सर, पहली बार सर हम लोग आंसर निकाले सर, जो कॉन्फिडेंस आया ना सर, जो बता नहीं सकते, जो फीलिंग आया है सर, समझ आ रहा है क्या? आया कि नहीं आया? इतने बड़े क्वेश्चन के सर हम लोग आंसर निकाल दिए, आया? बहुत बढ़िया, करके दिखाएँ? हाँ सर, हाँ sir. Left hand side, left hand side क्या बनेगा? लेफ्ट हैंड साइड बोलो क्या होगा बच्चा? Two times of x plus y plus z, two times of x plus y plus z, two times of x plus y plus z, बोलो बालक। और इधर क्या, x y, y plus z plus two x और y, x z plus x plus two y, यही होगा। अब कॉमन हम लिखेंगे नहीं, जगह नहीं है। टेकिंग कॉमन क्या, two times of x plus y plus z from C one, तो ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, वन वन वन, सही है बच्चा? फिर बोलो, बोलते जाओ तो, एक्स वाई है, इधर क्या है, y plus z plus two x, और इधर क्या, y x z plus x plus two y, यही था। अब हमें दो जीरो बनाना है, और जैसे ही किसी एक रो कॉलम में वन दिखता है तो फिर एफर्ट ही नहीं लगता दो जीरो बनाने में। क्या होगा बोलो, आर वन के जगह पर आर वन माइनस, अब देखो देख रहे हो ना, यहाँ पर कॉलम अप्लाई किए थे और यहाँ पर क्या अप्लाई कर रहे हैं, रो अप्लाई कर रहे हैं, R one minus R two, और आर टू की जगह पर क्या बच्चा, R two minus R three, सही है? बोलो क्या हो जाएगा, two times of x plus y plus z, हाँ या ना, जीरो। फिर बोलिए इसमें से इसको माइनस करेंगे तो कितना, माइनस एक्स, तो माइनस कॉमन ले लीजिए, ये हो जाएगा क्या, यहां से इसको तो क्या हो जाएगा जीरो। अरे सर इधर भी जीरो बनने लगा, नहीं जितना ज्यादा जीरो बना उतना खुशी होना चाहिए। बोलो क्या होगा, जीरो। अब नहीं भी करते तो काम चल जाता, क्योंकि दो जीरो बना चुके हैं हम, लेकिन जब कर ही चुके हैं कर देते हैं। बोलो बच्चा बोलो जीरो, यहां पर क्या x plus y plus z, और यहां पर क्या minus of x plus y plus z आया होगा मेरे ख्याल से, आया है क्या? अरे बोलो, तो ये होगा minus of x plus y plus z और दिस, और ये कुछ भी नहीं, one x z plus x plus two y. किसके लॉन्ग एक्सपेंशन, किसके लॉन्ग, किसके, आर वन के लॉन्ग, हाँ किसी के लॉन्ग, सी वन के लॉन्ग कर देते हैं क्योंकि ऐसे समझ आ गया, तो सिर्फ वन क्या हो जाएगा, दिस इंटू दिस माइनस ये जीरो हो जाएगा। देख रहे हो ये दो बार मल्टीप्लाई होकर स्क्वायर हो जाएगा क्या? फाइनल आंसर बताइए बच्चा, two times of x plus y plus z तो बाहर ही था और वो हम देख पा रहे हैं कि स्क्वायर उधर आ गया, तो कितना हो जाएगा बोलो, स्क्वायर और माइनस जीरो और माइनस जीरो, तो मल्टीप्लाई हो गया, वही आएगा कि नहीं आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? यही तो लाना था। टफ है बताइए, टफ है क्या? एक दो क्वेश्चन और देख लें, देख लिया जाए, सिर्फ देख लेते हैं, घर पर कीजिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, दो क्वेश्चन है सिर्फ।
क्या करोगे? क्या डायगोनल एलिमेंट सेम है क्या? भले ही सिमेट्रिक नहीं, हम क्या या तो डायगोनल एलिमेंट सेम हो या फिर सिमेट्रिक हो। एक बार आप वो थॉट लाओ दिमाग में, क्योंकि देखो थॉट आएगा तो सब सेम बन जाएगा। जैसे ही ऐड करोगे आप तो क्या बनेगा? One plus x plus x square. बोलो, one plus x plus x square, one plus, अरे नहीं बोल रहे हैं आप, चाहे रो में करो बच्चा या फिर कॉलम में करो, कर सकते हैं या नहीं? जैसे ही करोगे क्या होगा? सेम नंबर बना, कॉमन उठाओ, वन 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 बनेगा, दो जीरो बनाओ, उसके बाद सिर्फ कैलकुलेशन है। डिटर्मिनेंट यहीं तक था, समझ रहे हैं? एट लास्ट क्वेश्चन, और लास्ट क्वेश्चन देखो तो क्या बोलो सर, ये क्या कह रहे हैं? अरे ये सब सेम चीज है, ये तो नाइन्थ क्लास है, ये राइट हैंड साइड में सब सेम चीज लिखा हुआ है, अलग नहीं है। इस डिटर्मिनेंट को सिर्फ वहां तक लेके जाना होगा। क्या कर पाएंगे क्या? कैसे कैसे? Hello hello hello, R one की जगह क्या करोगे? R one plus R two plus R three. क्या x plus y plus z बनेगा? क्या उसको कॉमन उठा सकते हैं? वन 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 बनेगा, दो जीरो बना सकते हैं, दैट्स ऑल, बस। तो हमने आज जो सीखा, एक बार जल्दी से दो मिनट में रिवाइज करते, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आज का लेक्चर, है ना, क्योंकि आज के बगैर आगे का डिटर्मिनेंट का सोचना भी ना, सर कितना है सर, चालीस पचास को सर लग रहा है कि आज प्रॉपर्टी में रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी, किसी को कोई दिक्कत? अरे बोलो, समझ आया? एकदम आसान सर। ये स्विचिंग प्रॉपर्टी समझ आया? ये यूज हो रहा है क्या? बहुत कम हो रहा है, देख रहे हो हर बार क्या यूज हो रहा है? पी सिक्स से। अरे हाँ या ना, समझ आया किंग क्यों है? बोलो। अच्छा आगे आगे बच्चा, आगे बच्चा, ये रिपीटेशन प्रॉपर्टी आसान प्रॉपर्टी क्या है? सबसे आसान स्केलर मल्टीपल प्रॉपर्टी। ये डिफरेंस किसमें बताता है? मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट में। ये क्या है? ये क्या है बच्चा? हो जाएगा ये, बोलो सम प्रॉपर्टी, बहुत आसान। और ये किंग प्रॉपर्टी कर सकते हैं? बोलो, बोल नहीं रहा बच्चा लोग, कर जाओगे? चलो तो ये जितने भी क्वेश्चंस हमने छोड़े हैं बच्चे, आज ही जाके अभी दोपहर में ही कीजिएगा, नहीं तो ये सब निकल जाएगा आपके दिमाग से। जो भी आप अभी इतने बढ़िया से ना आपके अंदर इंस्टॉल हुआ है, सब गायब हो जाएगा, वायरस तुरंत से खा जाते हैं वो सारी चीजें। तो आज ही जाके दोपहर में करना हो, करोगे सच में? चलो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में।